हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। JTET और सहायक आचार्य परीक्षा का क्या होगा, ये दोनों परीक्षाएं अब लटक जाएगी या फिर इसका बेड़ा पार हो जाएगा, क्योंकि सिंस मैं बार-बार कह रहा था कि जेएमएम की सरकार आएगी तो ये जो है इसके एग्ज़ाम को लेकर जो है जो है फुर्ती दिखाई जाएगी, एक्शन लिया जाएगा जल्द से जल्द। तो फिलहाल इसके बारे में क्या है, और यहाँ से आप फोटो देख सकते हो कल्पना सोरेन और हेमंत सोरेन की, दोनों जो है विधानसभा में पहुंच चुके हैं, हस्बैंड वाइफ, एक गांडे से और दूसरे जो है बरहेट विधानसभा से जो है ये जीत के जा चुके हैं। अब बात आती है कि अब क्या होगा। सबसे पहले आपको थंबनेल में एक चीज़ दिख रहा होगा कि एडिट ऑप्शन कब आएगा, इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि ये जो एग्जाम है थोड़ा डिले होगा, डेफिनेटली डिले होगा। दूसरी कि सहायक आचार्य का एग्जाम का रिजल्ट कब तक प्रकाशित होगा, इसके बारे में क्या रिजल्ट है, इसके बारे में क्या लेटेस्ट न्यूज़ है, इसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन सबसे जो अनप्रिडिक्टेड था कि यहाँ पे झारखंड के जो शिक्षा मंत्री हैं बैद्यनाथ राम जी, वो चुनाव हार चुके हैं और ये 500 से भी कम वोट से इन्होंने जो है चुनाव को लूज़ किया है। तो इसके बारे में भी बात करेंगे कि अब जो है ये देखिए तीन सिनेरियो यहाँ पे है। JTET एग्जामिनेशन को लेकर मैं अभी आपको अपडेट बताऊंगा और बिल्कुल जो क्रिस्टल क्लियर सामने है वो चीज़ें मैं आपके साथ रखूंगा। बाय the way देखिए अभी JTET का एग्जामिनेशन 2025 से पहले होने से रहा, ठीक है, 2025 से पहले ये एग्जामिनेशन मुझे नहीं लगता कि ये हो पाएगा। JTET की बात करूँ तो डेफिनेटली ये एग्जाम नहीं होने वाला है, क्योंकि अभी जो है जैक बोर्ड जो है एकदम बिजी चल रहा होगा, क्योंकि उसे टेंथ ट्वेल्थ के क्वेश्चन पेपर भी सेट करना है, नाइन एट का भी वो एग्जामिनेशन लेता है। तो ऐसे में आपको ये टाइम जो है अभी आपको जो है थोड़ा और देखने को मिलेगा डिले। ये हो सकता है कि अप्रैल में एग्जामिनेशन हो, ये साल और अगले साल के शुरू वाले 2-3 महीने में एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं करा पाएगा जैक रांची। तो ये तो हुई पहली, तो सबसे पहली बात है कि सेकेंडरी एग्जामिनेशन यानी कि टेंथ और सीनियर सेकेंडरी यानी कि ट्वेल्थ का एग्जामिनेशन की वजह से ये डिले होगा JTET का एग्जामिनेशन। तो ऐसे समय में करें तो क्या करें। और बीपीएससी TRE 4 की अगर मैं बात करूं तो डेफिनेटली ये भी डिले होगा, ये भी जो है डिले होगा। नए साल में ही ये एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा, इतनी तो बात कन्फर्म है। फरवरी के महीने में इसका फॉर्म आ जाएगा, लेकिन अगर आप फरवरी के महीने से इसकी तैयारी शुरू करोगे तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन नहीं होगा। अब बहुत सारे लोग नीचे कमेंट करके पूछेंगे कि आपका रिजल्ट बीपीएससी में क्या हुआ, तो मैं पुराने वीडियो जो मेरे वीडियोस को देख रहे हैं उनको पता होगा कि खोरठा का पेपर मेरा सिक्स टू एट वाले के दिन जो है दोनों ही एग्जामिनेशन एक, एक ही दिन था, तो मैंने बीपीएससी सिक्स टू एट का एग्जामिनेशन को छोड़ा। इसके बाद नाइन टेन का भी एग्जामिनेशन जो है एक ही दिन मेरा हो गया था। नाइन टेन का जो बिहार में बीपीएससी में एग्जामिनेशन जिस दिन था उस दिन मेरा पेपर 4 का एग्जामिनेशन झारखंड में था, तो इस वजह से दोनों एग्जामिनेशन जो है एक दिन का अंतर था, मेरा बहुत दूर में सेंटर दिया हुआ था, जिस वजह से मैं एग्जामिनेशन, दोनों एग्जामिनेशन जो है अटेम्प्ट नहीं कर पा रहा था और टिकट वगैरह का भी समस्या थी, तो मैंने दोनों एग्जामिनेशन को छोड़ा। That means अभी फिलहाल JTET और झारखंड सहायक आचार्य पे ही हंड्रेड परसेंट डिपेंडेंट मैं हूँ। फिलहाल मैं आप लोगों को बता दूं, जो लोग बीपीएससी की तैयारी मेरे साथ जुड़कर करना चाहते हैं, यहाँ से आपको देखिए कुछ दिख रहा होगा। क्या दिख रहा होगा? एक क्यूआर दिख रहा होगा। सौ रुपए में आप हमारे साथ जो है डिस्कस वाले बैच में स्टार्ट जो है इस बैच को स्टार्ट किया जा रहा है। नवोदय विद्यालय की भी भर्ती अगले साल आएगी, तो उसमें कॉमन पेपर जो होगा जैसे करंट अफेयर्स, इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, जीके, साइंस के क्वेश्चन पेपर, ज्योग्राफी के क्वेश्चन पेपर, ये डिस्कस कराया जा रहा है बीपीएससी टीआरई को टारगेट करके। एक दिसंबर से बैच स्टार्ट होगा। जिनको लेना हो बैच, यहाँ से मेरे मोबाइल नंबर को देख सकते हो, व्हाट्सएप का ये नंबर है seven nine seven nine zero five double four seven four. इस नंबर पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये हुई पहली बात। दूसरी बात, आपको क्या करना है, नीचे मैं आपको कमेंट सेक्शन में गूगल का लिंक भी दे दूंगा, गूगल का लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको, वहां से उस फॉर्म को भी भरकर जो है आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। जिनको गूगल फॉर्म में दिक्कत आ रही है ना, वो सीधा इस क्यूआर को स्कैन करें। अभी आप वीडियो को बंद करके क्यूआर को स्कैन कर लें, सौ रुपये का पेमेंट करें और वो screenshot seven nine seven nine zero five double four seven four पर आप कर दें, आपको बैच में इनरोल कर लिया जाएगा। और एक क्लास या दो क्लास की जो अलग अलग क्लासेस की वीडियोज़ है वो मैं यूट्यूब पर अपलोड कर दूंगा, ताकि जो लोग संशय में हैं क्या पढ़ाया जाएगा, कैसे पढ़ाया जाएगा, ऑनलाइन क्लासेस होगी कैसे होगी, तो मैं आपको बता दूं, घर बैठे आप, आपको करंट अफेयर्स पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको कोई और सब्जेक्ट जैसे ज्योग्राफी हो गया या साइंस हो गया उसको याद करने की जरूरत पड़ेगी। मैं आपको इसकी गारंटी देता हूं। हाँ, सेल्फ स्टडी से बेहतर ना कोई ग्रुप डिस्कशन हो सकता है, ना कहीं कुछ और हो सकता है। अगर आप डिसिप्लिन के साथ घर में पढ़ सकते हो तो फेयर इनफ है, अदरवाइज आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अब देखिए आगे मैं आपको बताता हूं, यहां से देखिए आप, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, यहां से आपको पता लगेगा कि अब जो है समस्या क्या होने वाली है। यहां से देख लीजिए, बैद्यनाथ राम हमारे शिक्षा मंत्री हुआ करते थे, ये चुनाव हार चुके हैं। और टाइगर महतो की जो वाइफ है, I mean tiger Mahato, अब तो टाइगर बहुत सारे टाइगर हो गए हैं झारखंड में, लेकिन जगन्नाथ महतो की जो वाइफ थी डुमरी से, वो भी चुनाव हार चुकी है। आ, ये जग, ये जो जयराम महतो हैं उनसे चुनाव वो हार चुके हैं। दस हज़ार वोट से भी ज़्यादा उन्होंने जो है मार्जिन से चुनाव में जो है डुमरी से बेबी देवी को हरा दिया है। अब यहाँ से देख लीजिए, झामुमो के, झामुमो के जो उम्मीदवार हैं, ये यहाँ से वेट ए मिनट में आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए प्रकाश राम ने जो है ये चुनाव को जीत लिया है, ठीक है। अब प्रकाश राम जी ये चुनाव जीत चुके हैं तो ऑब्वियसली किसी को हार मिली होगी। किसे हार मिली है? हमारे शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम को हरा दिया गया है। अब बोलेंगे हमारे क्यों? क्योंकि मैं चाह रहा था कि कम से कम अगर जेएमएम की सरकार बन ही जाती है तो बैद्यनाथ राम का जीतना जरूरी है, क्योंकि इनको फिर से एजुकेशन मिनिस्टर यहाँ पे बनाया जाता। अब बात आती है कि एजुकेशन मिनिस्टर बनाने से क्या फायदा होगा। देखिए, इनके पास ना पूरा पुराने चीज़ों को लेकर अनुभव है, ये सिलेबस को लेकर जो है बदलाव वगैरह ये कर रहे थे, तो सिलेबस को लेकर जो है जो भी बदलाव होना था ये फटाफट कैबिनेट में जाता और बदलाव हो जाता। शिक्षा मंत्री की ओर से जो भी तैयारी की गई थी वो जो है ड्राफ्ट बना करके कैबिनेट में लाने की बात हो गई थी, सब कुछ तैयार हो गया था। अब आपके मन में आ रहा होगा कि शिक्षा मंत्री ने अप्रूव कर दिया तो ये पारित क्यों नहीं हुआ। देखिए, कैबिनेट में कौन से डिसीजन लिए जाएंगे कौन से विषय पर डिस्कशन किया जाएगा, इसकी पूरी ज़िम्मेदारी सीएम साहब की होती है। ये बात आप याद रखिएगा। अब देखिए सीएम साहब क्या डिसीज़न लेते हैं, ये उनके ऊपर है। तो फ़िलहाल थोड़ा सा लेट तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये JTET का एग्ज़ाम के बारे में मैंने आपको बताया। अब बात आती है कि सहायक आचार्य को लेकर क्या होगा। तो देखिए सहायक आचार्य को लेकर जब तक सुप्रीम कोर्ट से डिसीज़न नहीं आ जाता है तब तक कुछ भी नहीं होने वाला। यहाँ से आप देख लीजिए, ये ईटीवी झारखंड का एक न्यूज़ है, यहाँ से आप चीज़ों को देख पाएँगे। तीन मिनट का रन है, लेकिन यहाँ पे देखिए ये जो ये पुराना न्यूज़ है, मैंने आपके सामने इसलिए रखा। देखिए ये जो परीक्षा है, ये पेज क्यों फंसा है JTET का, सिलेबस के बदलाव के कारण जो है पेज फंसा हुआ है। तो ये मैंने आपको पहले बता दिया, जो जैक के अध्यक्ष हैं अनिल कुमार महतो, उन्होंने भी कहा है कि सरकार की ओर से जैसे ही सिलेबस को लेकर हरी झंडी दी जाएगी हम लोग एग्जाम कंडक्ट करा लेंगे। और रही बात झारखंड में जो है ये JTET का एडिट ऑप्शन कब खुलेगा, तो देखिए सरकार जब तक सिलेबस को लेकर हरी झंडी नहीं दिखाती है तब तक अभी एडिट का ऑप्शन या फिर पेमेंट जिनका छूट चुका है उनको लेकर कोई खबर नहीं आएगी। फिलहाल आपको इंतज़ार करना होगा। और वो बोलते हैं ना कि इंतज़ार का फल जो है तो मीठा ही होता है, तो इंतज़ार कीजिए। फिलहाल अभी आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, 2025 से पहले नहीं होगा तो बीपीएससी टीआरई की तैयारी आप कर सकते हैं। बाकी तो आप अभी तो झारखंड में हाई स्कूल को लेकर के एक मैं वीडियो तैयार करने की कोशिश कर रहा हूं कि उस पर जो है एक डिटेल में जो है वीडियो में तैयार करूं कि हाई स्कूल को लेकर कितनी भर्तियां आ सकती है, कितने पद खाली हैं। फिलहाल तो 2016 को लेकर देखिए वहां पे अभी कोर्ट में जो है चीज़ें चल रही है, अब वो जब तक क्लियर नहीं हो जाता सरकार आगे नहीं बढ़ पाएगी। तो फिलहाल वहाँ से जो फैसला आएगा उसके बाद चीज़ें आएगी। वैसे भी हेमंत सोरेन जो है कंप्लीटली चाह रहे थे कि छब्बीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती ये आखिरी समय में, अपने आखिरी कार्यकाल, उनका जो कार्यकाल चल रहा था पिछला, उसमें आखिरी समय में एक दो महीने जो बचे हुए थे उसमें वो भर्ती को पूरा कराना चाहते थे, लेकिन मामला सुप्रीम कोर्ट में था, परिमल जी ने केस कर दिया था, इस वजह से जो है चीज़ें फंसी हुई थी। अब देखिए वो जो सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है, जो रिजर्व है, वो फाइनली आता है तो फिर फिर आगे जो है चीज़ें बढ़ेगी। फिलहाल दोनों चीज़ें जो है डिले होने वाली है, दोनों ही चीज़ें डिले हो जाएगी। फिलहाल इंतज़ार कीजिए। फिर से मैं यहाँ से आपको जो है क्यूआर दिखा देता हूँ और नीचे गूगल फॉर्म भी दे देता हूँ। जो गूगल फॉर्म भरने में सक्षम है वहाँ से पेमेंट करके आप हमारे साथ ऐड हो जाइए, या फिर WhatsApp number seven nine seven nine zero five double four seven four से आप हमारे साथ B P S C T R E four के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ऑनलाइन आपको तैयारी कराई जाएगी। और जो कॉमन पेपर है, याद रखिएगा जो कॉमन पेपर है उसी की बात मैं कर रहा हूँ, थर्टी टू या फोर्टी मार्क्स का जो भी होता है वो आपको जो है तैयारी कराया जाएगा, जिसमें ज्योग्राफी, साइंस के सारे सेक्शन को कराया जाएगा, जिसमें केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इसके अलावा फिजिक्स है, इन्वायरमेंटल साइंस से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वहाँ से भी काम हो जाएगा। ज्योग्राफी भी आपको पढ़ाई जाएगी और करंट अफेयर्स को भी यहाँ पे आपको पढ़ा दिया जाएगा। तो जो लोग जुड़ना चाहते हैं वो जुड़ सकते हैं। और एक बार एक महीने की क्लास एटलीस्ट आप लेकर देखें, मैं आपको पूरी गारंटी देता हूं बीपीएससी टीआरई फोर की एग्जामिनेशन जब तक नहीं हो जाएगी तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे और तैयारी करते रहेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, प्यार दिया, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.